हलो ऑबरीएं वेल्कम टोमा ऐच्राइनल सो गाइज आज मैं यह पेंटिंग में वाले लिए हूँ सो सबसे पहले मैंने अवयल पेस्टिल कलर को लिया है तो laquelle मैंने यलो मि Hm और लगाती जाओंगी फिर मैंने ओरेंज कलर को लिया है अच्छे से इसे भी हम डांगरांड्य चेह में इसे करते जाएंगे पिन्ड लास्ट मैंने पिंग क कलर को ताकि शेड जो है अच्छे से आ जाए और देखो गाई यह मैं इससे अच्छे तरीके से कर दूंगी क्योंकि नवरात्रे आ आ गए हैं सोरी नवरात्रे चल रहे हैं सो मैंने सोचा कि मुझे भी कुछ ने कुछ मा दुर्गा पर पेंटिंग बनानी चाहिए तो मैंने इस तरह से से कर लिया और ये फिर मैंने इससे अब हमने इन कलर्स को मर्ज करना है तो मैं टीशू पेपर की हैल्ट से कर रही हूं और ये टेबल भी काफी जादा हिल रहा था तो कि इसमें थोड़ा जोर लगता है इस तरह से मैंने इन कलर्स को मर्ज किया है और ये यलो कलर देखो कितना अच्छा लग रहा है अब जैसे जैसे हम इस तरह से रब करेंगे तो इसका कलर और भी जादा अच्छा निकल के आएगा और ये अब मैं पिंक कलर को भी इसी तरह से मर्ज करूंगी और ये भी काफी काफी अच्छा कलर निकल के आएगा और यहां पर टेवल ने काफी ज्यादा दुमूसडा मचाया हुआ था बट फिर भी काफी इच्छे से यह हो रहा है तो अब आगे देखते हैं कि क्या होता है देखो जैसे मैंने सोचा था यह वैसा रूप ले रहा है लाइटर टू डार् यह मैंने खुद बनाया था कट करके पहले मींस की जैसे भी होता है आ Jin'll मैंने रखा और यह बलैग कलर से मैंने क्रंडर यूज कीए तो अब मैं से अच्छे से इसके अंदर पेंट कर दूंगी बस इसके अंदर-उ-दर करना है ध्यान से करना है जैसे पूरा मैं कर रही हू तो इसी तरह से आप इसे करते रहें अच्छे से इसको हिलाए न अगर आप हिलाएंगे तो ये मेंस के माप की पिंटिंग बिगड सकती है तो गाइस जैसे के मैंने उसके से बिगड सकती है तो मेरे बिगड भी गई थी क्योंकि ये जाधे गिला गिला हो गया था और जब मैंने निकाला तो ये सारा बीच में रह गया था पेज, जिसकी वजिसे फूरी पेंटिंग खराब होगी थी पर मादूर्गा ने मेरा साथ दिया मेरे दिमाग में एक आइडिया आया फिर मैंने क्या किया और जो मेरे पास अधर कलर्स थे मैंने उनको ही अच्छे से वाइट कलर लिया, एक्रेलिक कलर उनको अच्छे से लगाया और देखो वही एंट रिजल्ट देखो मादूर्गा की बज़े से ये एंट रिजल्ट आया थेंक यू